पिछले कई दिनों से दो सवाल बहुत ज़्यादा हाईली डिमांडेड हैं। स्टूडेंट समझ लीजिए सबसे ज़्यादा केवल दो वैकेंसी के बारे में सवाल पूछ रहे हैं। एक हो गया Allahabad High Court एआरओ के बारे में, एक हो गया Allahabad high court group C group D की लेटेस्ट लेटेस्ट भर्ती के बारे में। समझ लीजिए आज संडे का समय था तो आज मैं यही देख रहा था, तो मैंने देखा सबसे ज़्यादा हाईली डिमांडेड केवल यही दो भर्ती के बारे में सवाल पूछ रहे हैं कैंडिडेट। तो चूंकि मैं एआरओ के बारे में ऑलरेडी आपको वीडियो बना चुका हूं और मैंने चार पाँच दिन पहले ग्रुप सी ग्रुप डी से संबंधित भी वीडियो बनाया है, लेकिन चूंकि आज ही दो तीन कैंडिडेट्स के और कमेंट्स आ गए, स्टूडेंट्स के और कमेंट्स आ गए, तो इसलिए मैं आपको फिर से अपडेट दिए दे रहा हूं। चूँकि आज संडे है और आज फ्री टाइम है मेरे पास, देखिए मैं रात को नौ बजे वीडियो बना रहा हूं, तो इसलिए जो भी नई लेटेस्ट अपडेट है ये मैं आपको दिए दे रहा हूं। आप लोगों में से जो भी कैंडिडेट पहली बार विजिट कर रहे हैं हमारे चैनल पर, अगर आपको सरकारी नौकरी से संबंधित सटीक जानकारी चाहिए, जेन्युइन अपडेट चाहिए, भ्रमित नहीं होना है, तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं और अपने दोस्तों के साथ शेयर कर सकते हैं। जो भी वीडियो मैं दूंगा वो जेन्युइन ही दूंगा, सटीक ही दूंगा। तो अब हम लोग वीडियो स्टार्ट करते हैं। ये देखिए, तीन घंटे पहले एक कैंडिडेट का, एक स्टूडेंट का क्वेश्चन आया, कमेंट आया, वो जानना चाह रहे हैं कि सर कब तक हाई कोर्ट की ग्रुप सी ग्रुप डी की भर्ती आएगी। एक कैंडिडेट और हैं, पाँच घंटे पहले इनका भी कमेंट आया कि सर बताइए कब तक ये भर्ती आ सकती है। देखिए ऑलरेडी चार पाँच दिन पहले मैंने आपको बताया था कि या तो एआरओ के पहले ये भर्ती आएगी या तो एआरओ के बाद ये भर्ती आएगी। और मैंने एक बात और बताई थी कि पॉसिबिलिटी ज़्यादा है कि एआरओ के बाद ये भर्ती आए। ठीक है, पॉसिबिलिटी ज़्यादा है कि एआरओ के बाद ये भर्ती आए। आपको ये बात मैं फिर से बता दे रहा हूँ, इक्कीस दिसंबर से विंटर वेकेशन शुरू है Allahabad High Court का, और बीस तारीख को संडे है, उन्नीस को सैटरडे है। तो Allahabad High Court के पास केवल अट्ठारह दिसंबर तक का टाइम है। अट्ठारह दिसंबर तक ही ये लोग मतलब वर्किंग करेंगे, उसके बाद इनका विंटर वेकेशन हो जाएगा। और एक बात मैं आपको और बता दे रहा हूँ कि ऑलरेडी जो कि मैंने प्रीवियस वीडियो में बताया है कि विंटर वेकेशन के पहले ये लोग एआरओ की भर्ती निकालेंगे। ठीक है, तो चूंकि अब इनके पास दस ग्यारह दिन का ही समय है, तो उम्मीद कम है कि एआरओ के पहले आपकी ग्रुप सी ग्रुप डी की भर्ती आए, और उम्मीद ज़्यादा है कि पॉसिबिलिटी ज़्यादा है कि एआरओ के बाद ही ये आपकी भर्ती आए। अब चूंकि आपको पता है इक्कीस तारीख से इनका विंटर वेकेशन शुरू है, तो उम्मीद है कि आपकी जनवरी में ये भर्ती आएगी। मैंने आपको ऑलरेडी बताया है कि जनवरी में, और ऑलरेडी मैंने कई बार बताया है, समझ लीजिए मैंने आपको कमेंट्स में रिप्लाई भी किया है कि ये भर्ती आपकी जनवरी में आने की उम्मीद है। ठीक है, अब बहुत लोगों को ये फेक न्यूज़ लग रही है, तो मैं आपको इसमें कुछ प्रूफ भी दिखाना चाहता हूँ। देखिए, अपने सोर्सेज से जो हमको नॉलेज मिलती है, अब सोर्सेज का नाम नहीं बताया जा सकता, ठीक है, ये एक ऐसी चीज़ होती है, लेकिन फिर मैं आपको कुछ चीज़ें दिखाना चाहता हूँ। ये देखिए, एक कैंडिडेट हैं और ये किसी डिस्ट्रिक्ट कोर्ट में एम्प्लॉई हैं, तो ये खुद बता रहे हैं कि लगभग तीन हज़ार भर्ती आ रही है, क्योंकि इनके यहाँ साइन होने के लिए वो भर्ती आई थी। आपको पता है, अगर आप लोगों के दोस्त कोई भी डिस्ट्रिक्ट कोर्ट में अगर एम्प्लॉई होंगे तो उनको खबर मिल जाती है जब साइन होने के लिए भर्ती आती है। ठीक है, तो कम से कम इनकी बातों पर आप भरोसा कर लीजिए। तो आपको प्रोसेस तो मैं समझाऊंगा नहीं इस वीडियो में, क्योंकि प्रोसेस अगर मैं समझाऊंगा कि भर्ती कैसे आती तो वीडियो बहुत लंबा हो जाएगा। बस मैं आपको इतना बता दे रहा हूँ कि ऑलरेडी Allahabad High Court को मार्च के महीने में सैंक्शन मिला था। Allahabad High Court group C group D की जो भर्ती है उसका सैंक्शन मिला था और एआरओ का सैंक्शन मिला था। लेकिन उसके बाद आपको पता है क्या हुआ, लॉकडाउन हुआ और फिर सारा कार्य लंबित हो गया। और उसके बाद आपको पता है कि 2018 वाला जो ग्रुप सी ग्रुप डी की जो भर्ती थी उसका री अलॉटमेंट में कितना तामझाम हुई, ठीक है, उनका री अलॉटमेंट जो फंसा हुआ था। तो ये मैं आपको एक्सप्लेन नहीं करूँगा, तो बस मैं आपको ये बता दे रहा हूँ कि जो मैंने आपको प्रीवियस वीडियो में बताया था कि 1500 प्लस ग्रुप सी की भर्ती के आने की उम्मीद है, इसमें स्टेनो की भी इंक्लूड होगी। अब स्टेनो की कितनी इंक्लूड होगी ये अभी नहीं बताया जा सकता। और 1200 प्लस 1200 अराउंड आपकी ग्रुप डी की भर्ती आने की उम्मीद है, ठीक है, मतलब 3000 के आसपास आप अराउंड समझ लीजिए, ठीक है। तो जो मेरे अनुसार जो मुझे अपडेट मिली है 1500 प्लस आपकी ग्रुप सी और 1200 प्लस आपकी ग्रुप डी, ठीक है, 2700 2800 के आसपास आपकी भर्ती आने वाली है। और कब तक आने वाली ये भी मैं आपको बता दे रहा हूँ। एक डेट देखिए, एग्जैक्ट डेट नहीं बताई जा सकती, ठीक है, बस आप इतना समझिए कि एआरओ के बाद ही आएगी। अब विंटर वेकेशन ना होता तो ये दिसंबर लास्ट में ही निकाल दिए होते, तो आप इतना समझिए कि जनवरी में ही आपकी भर्ती आ जाएगी। अब कितने जनवरी को आएगी, कितने जनवरी को नहीं आएगी, अब आप इतना समझिए कि जनवरी में ये भर्ती कभी भी आ सकती है, ठीक है, जनवरी फर्स्ट वीक में भी आ सकती है, जनवरी लास्ट वीक में भी आ सकती है, ठीक है, क्योंकि अब सारा काम, क्योंकि आपको पता है अथॉरिटी कौन है, अथॉरिटी Allahabad High Court है, ठीक है। तो ये मैंने आपको अपडेट दे दी है। आप अपने दोस्तों के साथ ये वीडियो शेयर करिए, क्योंकि कभी-कभी क्या होता है कुछ-कुछ जो कमेंट्स होते हैं वो इग्नोर हो जाते हैं, ठीक है, और मैं सभी के कमेंट्स का रिप्लाई नहीं कर पाता हूँ, ठीक है। तो ये मैंने आपको अपडेट दे दी है और ये एकदम सटीक जानकारी मैंने दी है। अब आपको कहीं भी भटकने की ज़रूरत नहीं है। आपको मैं ऑलरेडी बता दिया हूँ कि जो भी वीडियो मैं बनाता हूँ वो हर चीज़ कंफर्म करने के बाद ही बनाता हूँ, कई लोगों से पूछने के बाद बनाता हूँ, ऐसे ही भ्रमित करना मेरा कार्य नहीं है, ठीक है। तो आप हमारे चैनल के साथ बने रहें। अगर आप चाहते कि मैं आपको ऐसे ही रेगुलर अपडेट्स देता रहूं तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। अगर आप चाहें तो आप हमारा टेलीग्राम चैनल भी ज्वाइन कर सकते हैं। टेलीग्राम चैनल की लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दी है। इस वीडियो में इतना ही। Jai Hind.